सो वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं हमारे इस साल के आखिरी मंडे नाइट रॉ की व्यूवरशिप से। You know मैंने इस साल के आखिरी मंडे नाइट रॉ की व्यूवरशिप इसलिए बोला क्योंकि इसका जो अगला प्रीमियम, I mean premium कह रहा हूँ, इसका जो अगला मंडे नाइट रॉ का जो व्यूवरशिप रहेगा वो आप लोग का टेप्ड होगा, तो उसमें कोई सेंस नहीं बनाता। तो इस हफ्ते की जो मंडे नाइट रॉ की व्यूवरशिप है वो 1.56 मिलियन की व्यूवरशिप आई है। ऑल्सो you know ये व्यूवरशिप पिछले वीक के कंपैरिजन में I think, uh, 10% ज़्यादा होगी, क्योंकि पिछले व-, uh, वीक की जो व्यूवरशिप थी वो 1.466 मिलियन की व्यूवरशिप थी और 1.5 मिलियन इस हफ्ते की मंडे नाइट रॉ की व्यूवरशिप। तो I think according to me ठीक ठाक व्यूवरशिप है। और डब्ल्यू डब्ल्यू ई इसी पे अभी स्टक रह गई, मतलब 1.5 मिलियन, 1.6 मिलियन, 7 मिलियन तक लास्ट जाता है। अभी 2 मिलियन टच नहीं करती मंडे नाइट रॉ की, अ, एवरेज व्यूवरशिप, तो वो आगे चल के देखेंगे यार नए साल में क्या होता है। चलो खैर हम लोग बात करते हैं अब डेमियन प्रीस्ट के बारे में। डेमियन प्रीस्ट गाइज वो बंदा बन चुका है जिसने 7 महीनों से अपना money in the bank cash in ही नहीं किया, जबकि उन्होंने कई बार ट्राई किया डब्ल्यू डब्ल्यू ई में और कुछ ना कुछ तो उनके साथ होता ही है तिगड़मबाजी। तो इस बार भी उनका मतलब कैश इन नहीं हुआ था। पिछले आप लोगों ने देखा था सर्वाइवर सीरीज में रिया रिप्ली आई थी तो रैंडी ऑर्टन ने इंटरप्ट कर दिया था, तो वहाँ पे भी इनका कैश इन नहीं हो पाया। लेकिन चलो ये तो 7 महीनों से इन्होंने अपना money in the bank cash in नहीं कर पाए, लेकिन फैंस के इसमें रिएक्शन आ चुका है। फैंस सोच रहे हैं कि अब शायद से money in the bank cash in successful हो सकता है डेमियन प्रीस्ट का, क्योंकि भाई 7 महीनों से इनका अभी तक मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने होल्ड करवाया है, तो कुछ ना कुछ बड़े प्लान्स होंगे। चलो ये तो थे फैंस के थॉट्स, उनको क्या लगता है, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, मैं तुम लोग को समझाता हूँ एक्चुअल में। देखो money in the bank cash in जो है अभी तक से-, 7 मंथ हो चुके हैं डेमियन प्रीस्ट को, उन्होंने होल्ड कर रखा अभी तक। तो इसकी जो एक्सपायरी डेट जो होती है, इसका भी एक एक्सपायरी डेट होता है, 1 साल तक आप कैश इन कर सकते हो। तो ये रेसलमेनिया 40 में जाके ख़त्म होगा। अ, रेसलमेनिया 40 ही वो लास्ट प्लेस होने वाला है जहाँ पे अगर डेमियन प्रीस्ट कैश इन नहीं करेंगे तो फिर वो फ़ायदा ही नहीं है उनका मनी इन द बैंक कहीं पे भी फिर वो यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो रेसलमेनिया 40 में तो उनको करना ही करना पड़ेगा, और मुझे ऐसा लगता है कि वो रेसलमेनिया 40 में ही करेंगे। एक अगर शॉकिंग डब्ल्यू डब्ल्यू ई कुछ पुल्स करना चाह रही है फैंस के लिए, तो मेरे ख्याल से रेसलमेनिया 40 में ही डेमियन प्रीस्ट कहीं ना कहीं या तो रोमन के मैच में या तो वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के मैच में, तो इन दोनों मैचेस में से एक न एक मैचेस में तो डेमियन प्रीस्ट अपना कैश इन करेंगे ही करेंगे। और एक ऐसा सरप्राइज जो कि तुम लोग को रेसलमेनिया 40 में भाई मिलेगा ही मिलेगा, और इसके लिए ना तुम लोग को थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। तो इंतजार कब तक रहेगा, हो सकता है उससे पहले भी कैश इन कर दे, तो कुछ कह नहीं सकते। खैर हम लोग फाइनल अपडेट के बारे में बात करते हैं इस वीडियो की, और ये अपडेट जुड़ी है तुम लोग के फेवरेट सुपरस्टार Rey Mysterio से। अब Rey Mysterio के लेके क्या अपडेट है तो आप लोग ध्यान से सुनना। तो Rey Mysterio को बताया जा रहा था कि इस बार के जो समर स्लैम में Rey Mysterio रिटायर हो सकते हैं एज के साथ। तो देखो अब तो ऐसा नहीं हुआ, लेकिन इनके कॉन्ट्रैक्ट जो डील है बल्कि और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है, और बताया ऐसा जा रहा था कि इनका कॉन्ट्रैक्ट जो डील है वो 5 साल का रहेगा, लेकिन अब जाके फाइनल चीज़ आ चुकी है और अब इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 3 साल तक का हो चुका है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के साथ, यानी कि 3 साल तक ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई से कहीं नहीं जाएंगे। तो ये थी गाइस फाइनल अपडेट, और इसमें तुम लोगों का क्या थॉट्स है यार, तुम लोग कितने ज़्यादा खुश हो? और मैं, मेरी बात की जाए यार, मैं तो बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ यार, क्योंकि चाइल्डहुड फेवरेट सुपरस्टार थे मेरे और आगे भी रहेंगे। और अब इनकी एज हो रही तो यार 3 साल बहुत इनफ है मेरे लिए, इनको आगे देखना। बाय the way यार यहाँ तक वीडियो देख ली तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और गाइस मैं मिलता हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में।